Hi everyone, Gillz Mentor के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं आप सबका वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे। अब तक की ब्रेकिंग न्यूज़ रोजगार समाचार के एपिसोड नंबर टू के अंदर आपको बताने वाला हूं कि PATWARI का NOTIFICATION आ चुका है, जिसकी पूरी जानकारी दूंगा कि कौन-कौन यहां पर फॉर्म भर सकता है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी होगी, आपका सिलेक्शन कैसे होगा और आपको कंप्लीट इस सेशन में जानकारी दूंगा। अगर आप चाहते हैं कि आप तक ऐसे ही सरकारी नौकरी की सबसे पहले स्टिक अपडेट आप तक अपडेट करता रहूं तो प्लीज़ इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें। SUBSCRIBE करने के साथ में बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलें। तो गाइज आप फटाफट से शेयर कर दीजिए ताकि मैं आप सबको बहुत इंपॉर्टेंट एक NOTIFICATION पर लेके चल के और पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा। थोड़ा हाईलाइट कर लेते हैं पहले PATWARI RECRUITMENT qualification degree और एज की बात करते हैं तो 18 से 42 साल, टोटल पोस्ट 588। और आप सब फटाफट से शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे Instagram, TELEGRAM, WhatsApp Group को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करना नहीं भूलें। और इसके अलावा पंजाब के ऑल द पेपर्स के लिए हमने मार्क एक टेस्ट सीरीज लॉन्च की है स्पेशल, अ, MARKFED के लिए, तो वो आप ले सकते हैं, जिसकी जानकारी भी आपको हमारे व्हाट्सअप नंबर के जरिए मैसेज करना होगा, वहाँ से आपको मिल सकती है। तो गाइज ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात करें तो आपको काम क्या करना है, ऑनलाइन इसका लिंक ओपन हो चुका है, मतलब कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और इसकी क्लोजिंग डेट होगी 28 जून को, इसकी यानी डेट ऑफ हो जाएगी। और आपको ध्यान रखना होगा क्लोजिंग डेट जो फीस जमा की होगी वो 1 जुलाई होगी। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ध्यान रखिएगा कि इसके अकॉर्डिंग आपको फॉर्म भरना होगा। और अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इसके क्या क्या हैं वो बता देता हूँ कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होगा। टोटल बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की तो 588 हैं, ठीक है। और ये जो PATWARI की पोस्ट है ये हरियाणा के अंदर आउट हुई है, ठीक है। तो जितने भी कैंडिडेट्स हैं वो आपको फॉर्म भर, फॉर्म भर सकते हैं। मैं आपको इसकी आगे जानकारी देने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले ध्यान रखना कि ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे, ऑफलाइन कोई भी फॉर्म आपका एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। 28 जून से पहले पहले आपको फॉर्म भरना होगा, जिसका लिंक आपको वेबसाइट पर दे रखा है और जिसका लिंक अप्लाई करने का मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, जहां से आप जा-, डायरेक्ट जाकर अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपको ये यूआरएल दे रखा है, इस यूआरएल पर क्लिक करके भी आप फॉर्म भर सकते हैं। अब किन किन बातों का ध्यान रखना होगा, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करते हैं, detail of post and qualification की बात करते हैं तो यहाँ पर जनरल की टोटल दो सौ चौरानवे पोस्ट हैं, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि अलग-अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसीज को डिवाइड करके दे दिया गया है। इससे पहले काफ़ी समय पहले एक NOTIFICATION आया था जो बिल्कुल टोटली फेक था, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये आपको वेबसाइट पर भी NOTIFICATION दिखाऊंगा। क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए, किसी भी यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए। टेंथ क्लास के अंदर हिंदी, संस्कृत या उर्दू अप टू मैट्रिकुलेशन के अंदर आपके पास पास होनी जरूरी है। क्वालिफिकेशन की बात, qualify the PATWARI examination as prescribe the, ठीक है, एनेक्सर ई दे रखा है कि basic of syllabus even syllabus F में दे रखा है आपको। एज की बात करते हैं तो 18 साल से लेकर 42 साल के मध्य आपकी उम्र होनी चाहिए।
सैलरी की बात करते हैं तो 52 यानी बावन सौ रुपये से लेकर दो हज़ार बीस रुपये ग्रेड पे आपका चौबीस सौ रुपये का होगा। और ये स्पेशल तौर पर आप यानी पॉइंट नंबर तीन जरूर पढ़िएगा, ठीक है। इसके अंदर यानी आपको कहा गया है कि PATWARI patwar school for minimum period of one year and after passing the examination undergoes the such practical field training होगी आपकी, ठीक है, सिक्स मंथ की, और उसके बाद में ये ये आपको परमानेंट यहाँ पर किया जाएगा। एज की बात करते हैं तो यहाँ पर जो स्टेट का ऐसी कैटेगरी में है, जो कैटेगरी में आते हैं उनको as per the rule regulation के मुताबिक उनको छूट मिलेगी। अदर स्टेट के कैंडिडेट को जनरल कैटेगरी में ही रखा जाएगा। अब यानी हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि आपको फीस कैसे और किस तरह से सबमिट करनी होगी। फिजिकल हैंडीकैप्ड है उनको कोई भी यहाँ पर फीस नहीं भरनी है। अदर कैटेगरी की बात करते हैं तो जनरल मेल और फीमेल को सौ रुपया पे करना होगा। फीमेल और हरियाणा रेजिडेंट है उनको पचास रुपये हैं। S C B C E W S जो हरियाणा मेल को पच्चीस रुपये और फीमेल को तेरह रुपये फीस यहाँ पर डिपॉजिट करनी होगी। क्लियर, ये आप देख सकते हैं। अब आपका सिलेक्शन कैसे होगा। सिलेक्शन आपका रिटन एग्जाम के जरिए होगा। रिटन एग्जाम में सौ नंबर का पेपर आएगा जिसमें से सौ क्वेश्चन आएंगे। इसमें से नब्बे नंबर का रिटन एग्जाम होगा और आपका साइको एक क्राइटेरिया एक्सपीरियंस के तौर पर आपको दस नंबर दिए जाएंगे। नब्बे नंबर का सिलेबस होगा जिसमें पचहत्तर परसेंट वेटेज होगा जनरल अवेयरनेस यानी आपका करंट अफेयर के संबंधित होगा, क्लियर, रीजनिंग होगा, मैथ्स होगा, जनरल साइंस होगा, कंप्यूटर, इंग्लिश, हिंदी और कंसर्न जो सब्जेक्ट इसके रिलेटेड है उसमें से आएगा आपको। पच्चीस परसेंट जो वेटेज होगा वो history, current affair, literature, geography, civics और environment and culture of Haryana के संबंधित आपको पूछा जाएगा। तो मैं ये मानता हूँ कि इस एग्जाम के लिए सिलेबस ईजी नहीं है, थोड़ा सा टफ है, आपको अच्छे तरीके से फोकस करके पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद में द मार्क्स ऑफ जो आपका पेपर होगा, ठीक है, और इकोनॉमिक्स के संबंधित और एक्सपीरियंस जो होगा वो दस नंबर का होगा, वो आप देख सकते हैं। ये आपको इसमें बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपीरियंस की जहां तक बात थी, एक्सपीरियंस के अंदर यानी आपको जो यहाँ पर नंबर मार्क्स दे रखे हैं वन वन हाफ, ठीक है, तो ये जो ऑलरेडी किसी ना किसी बेस पे कॉन्ट्रैक्ट बेस पर काम कर रहा है, एक्सपीरियंस है, तो उन, उनके लिए मार्क्स रखे गए हैं। एग्जामिनेशन शेड्यूल की बात करते हैं तो आपका ऑनलाइन पेपर है वो तेरह जुलाई टू अट्ठारह अगस्त के मध्य में पेपर होगा, ये आपको यहाँ पर दे रखा है। हालांकि ये डेट आगे पीछे की जा सकती है, इसकी अपडेट आपको फर्दर दे दी जाएगी। अब यानी जो मैंडेटरी फ्रेमवर्क है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिसकी पूरी जानकारी, ताकि आपको अच्छे तरीके से समझने में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। जिसका लिंक मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर डायरेक्ट जाकर आप पूरे के पूरे नोटिफिकेशन को स्टडी कर सकते हैं। मैंने आपको ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट बता दी, इसकी एग्जाम डेट बता दी और इसके बाद में आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए उसकी अपडेट्स आपको दे दी है। अब आपको ऑनलाइन जाकर इसके लिंक पर जैसे ही फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरते वक्त आपको ध्यान रखना है पूरे अच्छे तरीके से भरना है, किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक आप द्वारा नहीं होनी चाहिए, राइट। तो ये गाइस बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट थी, प्लीज़ आगे लाइक और शेयर करना नहीं भूलें, हर एक कैंडिडेट तक जरूर पहुंचा दीजिएगा। और इसके संबंधित जो भी आगे प्रिपरेशन होगी Gillz Mentor कोशिश करेगा कि आपको इसकी अच्छे से तैयारी करवाएं। Thank you so much, आप सबने टाइम दिया। Have a nice day, take care, bye bye.